जितना आपने पाँच साल में एनएफपी न्यूज़ का इम्पैक्ट नहीं देखा होगा, उतना इस वीक में एनएफपी न्यूज़ का इम्पैक्ट पैने वाला है। Hi friends, this is Nanraj and hope everyone is good and fine. Friends, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इस वीक की मोर डेंजरस, जितना आपने पाँच साल में फ्रेंड्स हाई इंपैक्ट न्यूज़ नहीं देखी होगी उतना इम्पैक्ट आपको इस वीक इन न्यूज़ का देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि पाँच साल के बाद इसी वीक में इलेक्शन का रिजल्ट भी है और साथ में हमारी हाई इंपैक्ट न्यूज़ भी है। अभी फ्रेंड्स हाई इंपैक्ट न्यूज़ की बात करें हम तो इस वीक होने वाला क्या, इस वीक फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी क्रिएट की जाएगी। इस वीक दो तीन चार दिन चलेंगे फ्रेंड्स, उस वीक सबसे ज़्यादा बाई एंड सेल लोगों को फंसाया जाएगा। उसके बाद उनके एसएल लाए जाएंगे। अगर किसी के एसएल लगे हुए हैं ठीक, नहीं तो उनके फ्रेंड्स डायरेक्टली अकाउंट उड़ेंगे। इस वीक फ्रेंड्स आप देखोगे सबसे ज़्यादा अकाउंट उड़ने का आपको न्यूज़ आएगा कि सबसे ज़्यादा जो न्यूज़ उड़ी है वो सबसे ज़्यादा इसी वीक उड़ने वाले हैं, जो भी जिन सब के अकाउंट उड़ गए हैं। तो फ्रेंड्स ये वीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस वीक को आपने बचा के ट्रेड करना है। अब फ्रेंड्स हम न्यूज़ें देख लेते हैं। फ्रेंड्स इसी वीक हमारे सबसे पहले तो मैं बता दूं न्यूज़ के अलावा फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे इलेक्शन का रिजल्ट भी आने वाला है यूएस का, इसीलिए आप मार्केट देखोगे पहले मार्केट एक ही जगह पे आपको लगेगा मूव नहीं कर रही होगी, it means वो लिक्विडिटी क्रिएट कर रही है। और फ्रेंड्स जब हाई इंपैक्ट न्यूज़ आने वाली होगी उस टाइम पे इतना मूव देगी कि फ्रेंड्स अगर आपने गलत साइड एंट्री ले ली तो अकाउंट भी वॉश हो सकता है। इसीलिए फ्रेंड्स मैं बार बार बता रहा हूँ कि इस वीक अपना एसएल ज़रूर लगा के रखें। अभी फ्रेंड्स अगर आप इस वीक का देखो आठ तारीख को अगर आप देखोगे यहाँ पे तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट की फ्रेंड्स ये न्यूज़ है, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट एंड जो है कैड की तरफ से देने वाली है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी एनएफपी की न्यूज़ भी है, एनएफपी की फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट देगी। एफओएमसी की भी है फ्राइडे को फ्रेंड्स आप देखोगे, फ्राइडे को अगर आप देखोगे तो ये भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा शाम को ये सात आठ बजे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा हाई इम्पैक्ट यहाँ पे आने वाला है। उसके बाद फ्रेंड्स हम सात को अगर देखेंगे तो सात को भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होने वाला है। सात को फ्रेंड्स अगर आप देखोगे यहाँ पे यूएसडी की तो अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम की फ्रेंड्स यहाँ पे न्यूज़ है। अब फ्रेंड्स हम बात कर रहे हैं यहाँ पे gold की। <clears throat> अब बहुत सारे लोग देख रहे होंगे यहाँ पे कि सर आप तो यूएस डॉलर की बात कर रहे हो। बहुत सारे लोगों को मैं फ्रेंड्स यहाँ पे बता दूं कि 70 टू 80 परसेंट डायरेक्टली यूएसडी का इम्पैक्ट पड़ता है और कब इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, कभी दोनों साथ में चलते हैं, मैंने वो भी आपको पहले बता के रखा है। ऐसा नहीं कि दोनों अपोजिट में चलते हैं, कभी-कभी ये साथ में भी चलते हैं जब मार्केट में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन हो, क्योंकि यूएस जो है, ये जो यूएसडी है फ्रेंड्स जो आप देख रहे हो डीएक्सवाई जो है वो उसका यूएसडी का रेशो निकाला हुआ है और उसकी वजह से कभी-कभी जब इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, इन्फ्लेशन की वजह से कभी-कभी ये दोनों साथ में भी चलते हैं, अपोजिट चलने की जगह पे फ्रेंड्स ये साथ में भी चलते हैं।
तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है अनएम्प्लॉयमेंट की फ्रेंड्स, इसको आपने नज़रअंदाज नहीं करने वाला है। अगर बुध या बृहस्पतिवार को, अगर या शुक्रवार को अगर रिजल्ट निकलता है, जैसे इलेक्शंस का पाँच तारीख से इलेक्शन स्टार्ट है फ्रेंड्स, पाँच तारीख को अगर बुध या बृहस्पतिवार को अगर ये उन्होंने जल्दी निकाल दिया इस वीक, तो फ्रेंड्स आप ध्यान रखना अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम की ये न्यूज़ सबसे ज़्यादा मूव देगी। अब फ्रेंड्स होगा क्या, मैं आपको वो भी समझा लेता हूँ थोड़ा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल देखो, लिक्विडिटी क्रिएट कैसे की जाती है। फॉर एग्जांपल मार्केट यहाँ पे है और उसके बाद डायरेक्टली मार्केट यहाँ पे आएगी। अब लोगों को लगेगा कि मार्केट अब नीचे जा रही है तो हम फ्रेंड्स सेल करेंगे, लेकिन उसी के साइड क्या होगा, फिर मार्केट ऊपर जाएगी। जैसा फ्रेंड्स आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया था कि जो भी हमारी डेली बाइस है, अब फ्रेंड्स मैं अगर डेली बाइस की बात करूं तो मैंने यहाँ पे, अभी मैं यहाँ पे एनालिसिस नहीं करूँगा, मैं खाली आपको न्यूज़ दूंगा, एनालिसिस की वीडियो मैं अलग से डालूंगा। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप देखोगे शाम से, तो ये इस रेंज में जो मार्केट एक्यूमुलेशन किया है, इस रेंज में हुआ क्या है, मैंने कहा था आपको वीडियो में कि मार्केट जो है वो ऊपर जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे जाके मार्केट ने क्या किया, सेम लिक्विडिटी क्रिएट की जो मैं आपको समझा रहा था। लिक्विडिटी क्रिएट करने के बाद आपके जो है वो एसएल खा के मार्केट कहाँ गया, ऊपर। अब मैंने कहा था कि मार्केट जो है डेली बाइज जो बता रहा है वो मार्केट ऊपर बता रहा है, लेकिन गैप अप भी मुझे लग रहा था कि गैप अप भी ये यहाँ पे खोलेगा, लेकिन फ्रेंड्स इसने क्या किया, गैप अप यहाँ पे खोला, डायरेक्टली गैप अप खोला, यहाँ पे कैंडल क्लोज हुई, डायरेक्टली यहाँ पे नीचे के लिए खोला। हालांकि मैंने बाईस के लिए ऊपर के लिए बताया था, लेकिन मार्केट को नीचे खोलने के बाद कहाँ चले गया, ऊपर चले गया। तो फ्रेंड्स अभी आप क्या किया इसने, इसने पहले लिक्विडिटी क्रिएट की। लिक्विडिटी का अगर आपको ध्यान है, बहुत सारे लोग फिर इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पे लिक्विडिटी क्रिएट है, यहाँ पे लिक्विडिटी क्रिएट है, तो करता क्या है फ्रेंड्स, ये वाली लिक्विडिटी जैसे खाई गया फिर ऊपर ही। ओवरऑल कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, जो मैं एनालिसिस देता हूँ उस एनालिसिस का ध्यान आपने ये रखना है। फॉर एग्जांपल आप सुबह से, अ, बैठे हुए हो, अगर आप, अ, ये सेशंस लगा रहे हो, सेशंस में फ्रेंड्स अगर आप ट्रेड करते हो, जैसे कोई लंदन में करता है, कोई न्यूयॉर्क में करता है, कोई सुबह ही अगर कर ले सिडनी में तो या टोक्यो में, तो आपने क्या करना है, फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया है मार्केट एग्जांपल करके यहाँ से हमने सेलिंग जाना है। अब सुबह के टाइम क्या हुआ फ्रेंड्स, मार्केट ऊपर जा रहा है, नो प्रॉब्लम। पीछे कोई ऑर्डर ब्लॉक है या फिफ्टी परसेंट के ऊपर अगर आपको लग रहा है कि कुछ है, वहाँ पे आपने कंफर्मेशन लेके, मैं बता देता हूँ, वहाँ पे जैसे रिटेस्ट आपको दिखे वहाँ से आपने सेलिंग बनाना है। मार्केट अगर हमारे अपोजिट जितना भी जाए, हमने फ्रेंड्स उसके अपोजिट नहीं जाना है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा यहाँ पे डेली बाइस था तो हमारा यहाँ पे बाइंग था, ठीक है। अब मार्केट ने क्या किया, पहले ये देखो, अब इस वाली रेंज में पाँच मिनट में क्या एक्यूमुलेशन किया, रिटेस्ट करने के बाद नीचे आया। लेकिन अगर हमारा बाइंग साइड है तो हम इसके बाद यहाँ पे जो भी ऑर्डर ब्लॉक होगा या जो भी कुछ होगा, जब ये मार्केट शिफ्ट देगा उसके बाद बाई साइड ही हम जाएंगे, हम सेल साइड नहीं फंसेंगे फ्रेंड्स। क्योंकि क्या होता है कभी-कभी मार्केट सेल साइड आपको दिख रही है, आते आते यहाँ पे आपने यहाँ से एंट्री ले ली कि नहीं मैं आप घुस जाता हूँ, फिर मार्केट वापस जाएगी और आपके एसएल बजा देगी। डेली बाइस पे अगर आपको ट्रेड मिलता है वेल एंड गुड, अगर ट्रेड नहीं मिलता है तो हम फ्रेंड्स ट्रेड नहीं करेंगे, ये आपने ध्यान रखना। और इस वीक तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखना और हाई इंपैक्ट न्यूज़ से फ्रेंड्स उस टाइम ट्रेड ना ही करो तो अच्छा है। उससे पहले अगर आप लॉस में भी हो तो अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दो या अपना एसएल पहले फिक्स कर दो कि मुझे इतना लॉस लेना है और इतना टीपी लेना है, एसएल बजे no problem. Thank you friends.